पीपल के पत्तों के ये उपाय बदल देंगे आपकी किस्मत। राधे राधे मित्रों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल aasthaaurjyotishgyan में, जिसमें कि मैं आपको बताती हूँ धार्मिक और ज्योतिष से जुड़ी कई इंटरेस्टिंग बातें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए मित्रों, आज का हमारा टॉपिक है पीपल के पत्तों के यह उपाय बदल देंगे आपकी किस्मत। पीपल के पेड़ का, का हिंदू धर्म में विशेष स्थान है। पीपल के पेड़ से कई सारी धार्मिक मान्यताएं भी जुड़ी हुई हैं। पीपल के पत्तों के उपाय बेहद ही कारगर होते हैं। आइए जानते हैं पीपल के पत्तों के उपाय कैसे बदल देते हैं आपके जीवन को। पीपल के ग्यारह पत्तों को लेकर उन पर सिंदूर से Shri Ram लिखें और bhagwan hanuman जी को अर्पित कर दें। ऐसा करने से जल्द ही आपका भाग्योदय हो सकता है। अगर आपको लगता है कि आपके कार्य नहीं बन रहे हैं, आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है, तो यह उपाय आप जरूर कीजिए। हो सके तो यह कार्य मंगल या shaniwar को कीजिए, इसका आपको रिजल्ट जल्दी ही देखने को मिलेगा। दूसरा उपाय, अगर आपके घर में खुशहाली नहीं है, घर में अनबन चलती रहती है, कोई खुशी घर में आपको नहीं दिखाई देती, तो आप पीपल के पेड़ को रोजाना जल अर्पित करना शुरू कर दें। यह बहुत ही शुभ होता है। जल को अर्पित करने से घर में खुशहाली बनी रहती है। उसके बाद अगर आप देखते हैं कि घर में धन की कमी लगातार बनी रहती है, धन का आगमन कहीं से नहीं हो रहा है, तो आप पीपल के तीन पत्तों को लेकर tizori में रख दें। ऐसा करने से आपको धन की प्राप्ति होगी। अगर आप ये उपाय कर रहे हैं तो यह आपको यह उपाय उस समय करना है जब आपको कोई ना देखे। इस उपाय को करते हुए आपको टोक नहीं लगनी चाहिए। यह धन की प्राप्ति के लिए एक कारगर उपाय है। आप पीपल के तीन पत्ते लीजिए और आप उसे अपनी हाथ में लेकर अपने मन की इच्छा जो भी है वो कहते हुए आपको अपनी tizori में रख देना है, तो आप देखेंगे जल्द ही धन प्राप्ति के रास्ते खुल जाएंगे। अगर आपको लगातार धन की हानि हो रही है और आप उससे बचना चाहते हैं तो एक पीपल के पत्ते पर चंदन से माता लक्ष्मी का नाम लिखें और इस पत्ते को घर के मंदिर में रख दें। ऐसा करने से धन हानि होना खत्म हो जाएगा। अगर जातक को naukri में परेशानी आ रही है तो पीपल के ग्यारह पत्ते साफ कर लें, उन पर Shri Ram का नाम लिखें और उन पत्तों को किसी बहती हुई पवित्र नदी में प्रवाहित कर दें, तो उस जातक को naukri संबंधित परेशानियां आनी समाप्त हो जाएंगी। तो चलिए मित्रों, आज हमने पीपल के पत्तों के कुछ उपाय जाने जो आप अपनी समस्या के अनुसार एक, दो या सभी उपाय कर सकते हैं। इन उपायों को करने से जल्द ही आप देखेंगे कि आपकी समस्याएं हल हो रही हैं। यह उपाय करने से आपकी किस्मत बदल जाएगी। तो चलिए मित्रों, आज का हमारा टॉपिक था पीपल के पत्तों के यह उपाय बदल देंगे आपकी किस्मत। अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल aasthaaurjyotishgyan को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके अलावा मेरे aastha aur jyotish gyan के दर्शक अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो यह मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद मित्रों।